जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
यह तस्वीर याद है कि नहीं आपको? बीएसएफ का एक जवान अपनी कार में अपनी बीमार बीवी को लेकर भटक रहा था। किसी तरह से उसे कोरोना के एक अस्पताल में दाखिला मिल गया और अब खबर आई है कि उसकी बीवी की मौत हो गई। इसके दो छोटे-छोटे बच्चे हैं। आज बीएसएफ का यह जवान पूछ रहा है कि मेरे बच्चों का ख्याल कौन रखेगा? आखिर उसकी बीवी के मौत का जिम्मेदार कौन है? सिस्टम या भारतीय जनता पार्टी सरकार की आपराधिक लापरवाही? जवाब देगा कोई? इस देश का कुछ नहीं हो सकता दोस्तों। इंसान मर रहा है इस वक्त सड़कों पर, उसे अस्पताल में जगह नहीं मिल रही है। अस्पताल उससे कह रहे हैं कि अगर तुम्हारे पास ऑक्सीजन की टंकी है तो आओ, हम तुम्हें बिस्तर भी दे देंगे। ना बिस्तर है, ना ऑक्सीजन है, ना दवाई है, ना रेमडेसिविर है। सड़क पर वो घूम रहा है, मगर हम, हम पर, हमारे सिर पर बैठी एक ऐसी सरकार जो सिर्फ अपना प्रचार करना जानती है, जो सिर्फ खुद को बचाना चाहती है। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि ये लोग पश्चिम बंगाल के चुनावों में क्या वादा कर रहे हैं। आपके स्क्रीन पर, चलिए पूरे स्क्रीन पर देखिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर डालकर यह कहा जा रहा है कि पश्चिम बंगाल में अगर हम चुनकर आए तो हम कोरोना का मुफ्त टीका सबको देंगे। आज मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूं, बिहार की जनता तो अब भी इंतजार कर रही है, उनको दिया मुफ्त टीका? बताओ, बिहार की जनता को तो तुमने क्या-क्या वादा नहीं किया था। बिहार की जनता को दिया मुफ्त टीका? चलो आज तुमने मुफ्त टीके का वादा किया है, अगले चुनाव में क्या वादा करोगे? मुफ्त बिस्तर। उसके बाद अगले चुनाव में क्या वादा करोगे? मुफ्त पोर्टेबल आईसीयू। और उसके बाद क्या वादा करोगे जब यह सब निकल जाएगा हाथ से? तब क्या यह वादा करोगे कि जो इंसान कोरोना से, बीमारी से मर जाए, उसका अंतिम संस्कार कम से कम गरिमा के साथ हो सके, इज्जत के साथ हो सके? क्योंकि मैं लगातार तस्वीरें देख रहा हूं किस तरह से शमशान घाट में जगह जो है वो पूरी हो गई है और पार्किंग लॉट में जहां गाड़ियों को पार्क किया जाता है वहां पर लोगों के शवों को जलाया जा रहा है। एक एक शव में पांच पांच लोगों को जलाया जा रहा है। यह गुजरात की खबर से सामने उभर कर आया था। क्या तुम कोरोना से जो लोग मारे जा रहे हैं उनके अंतिम संस्कार में गरिमा दे सकती है सरकार?
और इन्हें ये ये न जाने हकीकत से कोसों दूर हैं दोस्तों। आपके स्क्रीन पर यह हैं, इस सरकार के वैज्ञानिक सलाहकार बोल रहे हैं कि इस बार हमने कोरोना का मुकाबला पिछले साल की तुलना में कहीं बेहतर किया। अरे तुम इतने अंधे कैसे हो सकते हो भाई? और ये देखिए इस्तीफा प्रसाद जी, रविशंकर प्रसाद, ये तारीफ कर रहे हैं प्रधानमंत्री की आपने कितना बेहतरीन काम किया। अब देखिए ये हैं देश के स्वास्थ्य मंत्री, मतलब इन्होंने चाटुकारिता की तमाम हदों को पार कर दिया है। इन दोनों के बीच, इन दोनों चेहरों को देखिए दोस्तों, रविशंकर प्रसाद और स्वास्थ्य मंत्री HarshVardhan, दोनों के बीच में प्रतिस्पर्धा चल रही है कि कौन ज्यादा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चाटुकारिता करता है। देश दफन हो रहा है इस बीमारी की जड़ में, इस बीमारी की जद में, और आप जो हैं इस तरह से चाटुकारिता कर रहे हैं। यह देखिए, आज पंचायती राज के ऊपर प्रधानमंत्री लाइव प्रसारण कर रहे थे और यहां देखिए न्यूज चैनल्स इसको लाइव दिखा रहे थे। ये देखिए तस्वीर, इनकी कोई प्राथमिकता है? सरकार से सवाल पूछने की प्राथमिकता है? और सबसे दुख की बात है दोस्तों, मैं आपको अब दिखाना चाहता हूं, आपके होश उड़ जाएंगे कि यह मीडिया जो है वो कितना नतमस्तक हो चुका है। कायदे से कोरोना महामारी के इस चरण के लिए, इस आपदा के लिए कटघरे में रखा जाना चाहिए था केंद्र सरकार को, क्योंकि ऑक्सीजन आपके हाथ में है, टीका आपके हाथ में है, दवाई भी काफी हद तक आपके हाथ में है, कटघरे में उसको रखा जाना चाहिए। मगर ये न्यूज चैनल्स को एक टूल किट मिल गया है। प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से एक फरमान आ गया है कि आप दोष मढ़िए सिस्टम के ऊपर, बीजेपी पे भी नहीं, मोदी तो भाई खैर बहुत दूर की बात है। आप जानते हैं प्रधानमंत्री कार्यालय के एक दो लोग हैं, उनकी तरफ से न्यूज चैनल्स को यह फरमान आ गया है कि अब आप कोई जलती हुई चिताएं नहीं दिखाएंगे, और जलती हुई चिताएं दिखा दें तो दिखा दें, मगर प्रधानमंत्री की तस्वीर कहीं नहीं दिखाई जाएगी। अब देखिए दोस्तों, वो टूल किट जो इस वक्त सभी न्यूज चैनल पे चल रहा है, इन सब की भाषा देखिए आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहले आज तक, सिस्टम के सामने दम तोड़ती सांसें, ऐसे सिस्टम के खिलाफ हमारी दस्तक, आज तक कह रहा है। आगे देखिए, कोरोना काल सिस्टम बेहाल, सांसों का आपातकाल, यहां पर भी सिस्टम को दोष। फिर ये देखिए एबीपी न्यूज, सिस्टम कैसे छीन रहा है लोगों की सांसें, इंडिया चाहता है। अरे इंडिया नहीं चाहता है भाई, तुम्हारी चाटुकारिता चाहती है, तुम्हारी बेबसी चाहती है, तुम जो अंदर से नपुंसक हो गए वो चाहता है। सिस्टम को क्या ब्लेम करना, सिस्टम कौन चला रहा है मुझे बताओ। आगे देखिए इसी चैनल की तरफ से, कोरोना नहीं ये सिस्टम मार रहा है। <laughs> यानी कि इन्हें पता है कि अगर मैं कोरोना पर दोष मढ़ूंगी या दोष मढ़ूंगा तो जाहिर सी बात है सरकार पर सवाल होगा। तो अब ये लोग बीमारी को भी दोष नहीं दे रहे हैं, किसको दोष दे रहे हैं यहां पर? ये लोग यहां पर दोष दे रहे हैं सिस्टम को।
और देश की जनता इतनी बड़ी सल्फेट है, इतनी बड़ी मूर्ख है, उसे यह नहीं समझने आने वाला है कि भैया ये सिस्टम चला कौन रहा है, ये सरकार चला रही है। और इस सरकार की एक तरह से पूरी कोशिश है कि किसी तरह से एक व्यक्ति की छवि बचाई जाए। कल एक ड्रामा हुआ, ArvindKejriwal आए और उन्होंने उनकी एक हरकत से पूरी बीजेपी, पूरी मोदी सरकार बौखला गई। वो आए और उनका जो भाषण है वो लाइव प्रसारित हो गया। उन्होंने क्या कहा कि प्रधानमंत्री जी आप हरियाणा को समझाइए, हमारा ऑक्सीजन रोका जा रहा है। आप देखिए उसकी एक छोटी सी झलक और उसके बाद क्या बवाल हुआ मैं आपको बताने वाला हूं।
प्रधानमंत्री जी, जब से ऑक्सीजन का संकट शुरू हुआ है मेरे फोन बजते रहते हैं। कभी कोई अस्पताल कहता है कि तीन घंटे की ऑक्सीजन बची है, कभी कोई अस्पताल कहता है कि दो घंटे की ऑक्सीजन बची है। हम कारण जानने की कोशिश करते हैं तो पता चलता है कि पीछे किसी राज्य ने दिल्ली के लिए ऑक्सीजन लाने वाले ट्रक को रोक रखा है। हमने मदद के लिए केंद्र सरकार में कुछ मंत्रियों को फोन किए। शुरू में उन्होंने खूब सहयोग किया सर, लेकिन अब वो भी बेचारे थक गए हैं।
दिक्कत क्या है, पिछले सात सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस तो किया नहीं, तो सवालों की आदत नहीं है। अब केजरीवाल जरूर नाटक कर रहे थे क्योंकि वो अपनी जनता को ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि भैया देखो मैं तो कोशिश कर रहा हूं मगर केंद्र सरकार कुछ नहीं कर रही है, वो सरकार ये कर रही है, वो सरकार ये कर रही है। ArvindKejriwal की क्या गलती है मैं बाद में बा, बात करूंगा, मगर हुआ ये इस पूरे मामले से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में ये हो गया, उनकी छवि पर सवाल, क्योंकि ये सब लाइव हो गया था। उसके बाद आप देखिए प्रधानमंत्री जब ये ArvindKejriwal जब ये बातें कर रहे थे तो प्रधानमंत्री कितने असहज दिखाई दे रहे थे, कितने अनकंफर्टेबल दिखाई दे रहे थे। अब देखिए प्रधानमंत्री ने इसका क्या जवाब दिया, देखिए।
मेरा विश्वास है देश में अगर कोरोना के खिलाफ एक नेशनल प्लान होगा तो हम सभी राज्य सरकारें और केंद्र सरकार मिलके इस दिशा में काम करेंगे। सर, कोरोना की वजह से दिवंगत आत्माओं को शांति मिले। हाँ जी सर,
ये हमारी जो परंपरा है, हमारे जो प्रोटोकॉल है, उसके बहुत खिलाफ हो रहा है कि कोई मुख्यमंत्री ऐसी इन हाउस मीटिंग को लाइव टेलीकास्ट करे। ये उचित नहीं है। ये हमने हमेशा संयम पालन करना चाहिए।
ठीक है सर, इसका ध्यान रखेंगे आगे सर।
सर मैं आ, सभी आत्माओं को शांति मिले, जिन जिन लोगों का इस दौरान आ, कोरोना की वजह से जिनका देहांत हो गया और उनके परिवारों को दुख सहने की शक्ति दे। अगर सर मेरी तरफ से कोई गुस्ताखी हुई है, मैंने कुछ कठोर बोल दिया, मेरे आचरण में कोई गलती है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन अभी तक जितने आज पॉल साहब की जो प्रेजेंटेशन थी वो भी बहुत अच्छी थी और उसके हिसाब से जो भी हमें निर्देश दिए गए हैं उन निर्देशों का हम पालन करेंगे।
इस पर ArvindKejriwal ने माफी भी मांगी। देखिए, मैं कह रहा हूं ना कि ArvindKejriwal ने अपनी जान बचाने के लिए, अपने वोटर में अपनी जगह बनाने के लिए सब ड्रामा किया, उससे कोई इनकार नहीं कर रहा है। क्योंकि केजरीवाल जी, हम सब जानते हैं कि जब से आपकी नई सरकार आई है और उससे भी पहले जो आपकी पांच साल सरकार चली थी, आप विज्ञापनों में कितना पैसा खर्चते हैं। आप उन चैनल्स को भी पैसा देते हैं जो समाज के अंदर सिवाय जहर फैलाने के कोई काम नहीं करते। ठीक है, और आज फिर आपने ये सब ड्रामा किया। मगर आज मुद्दा ArvindKejriwal है ही नहीं। मैं आपको दिखलाना चाहता हूं कि इस मुद्दे को लेकर किस कदर बौखला गई बीजेपी। तमाम जो मुख्यमंत्री मैदान में उतर गए ArvindKejriwal पर हमला करने के लिए। सबसे पहले ShivrajSinghChouhan, केजरीवाल जी ये संकट का समय है, ये समय राजनीति का नहीं बल्कि राष्ट्रीय एकता का परिचय देने का है। देखिए, उसके बाद आपके स्क्रीन पर ManoharLal खट्टर, गोपनीय बैठक को प्रसारित कर दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने कोरोना के संकट काल में घटिया राजनीति का परिचय दिया है। अपनी नाकामियां छिपाने के बजाय उन्हें जनता के कल्याण के लिए काम करना चाहिए। सारे मुख्यमंत्री उतर गए मैदान में फील्डिंग करने के लिए। विजय रूपाणी, आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ आज की बैठक में मीडिया को सीधा लाइव फीड देने का दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री ArvindKejriwal का कृत्य प्रोटोकॉल के खिलाफ शर्मनाक और निंदनीय है। और यही बात जो है योगी आदित्यनाथ भी कह रहे थे। मैं इनसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं यहां पर। विजय रूपाणी जी, अपने राज्य की तरफ देखा है? आप तो मौत के आंकड़े छुपा रहे हैं। आपके जो तमाम स्थानीय अखबार हैं वो आपकी पोल खोल रहे हैं। क्यों? और ManoharLal खट्टर जी, कृपया बताने का कष्ट करें देश की जनता को कि किस तरह से अनिल विज साहब आपके जो गृह मंत्री हैं वो लगातार धमकी दे रहे हैं दिल्ली सरकार को कि हम जो है ऑक्सीजन नहीं देंगे, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। और नतीजा आपके सामने है। दो बड़ी खबरें दोस्तों, दिल्ली के जयपुर गोल्डन अस्पताल में बड़ी तादाद में लोगों की मौत, बत्रा अस्पताल में त्रासदी। ये दो खबरें जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर हैं, क्योंकि दिल्ली बिलख रहा है, ये देश की राजधानी है, ये देश की नब्ज है। यहां प्रधानमंत्री मोदी से लेकर ArvindKejriwal सब रहते हैं और दिल्ली इतनी बेबस है।
और कुछ दिनों पहले आपने लोकसभा और राज्यसभा में एक फरमान जारी कर दिया, और यह फरमान क्या कहता है कि ArvindKejriwal को हर फैसले के लिए गिड़गिड़ाना होगा उपराज्यपाल के सामने, जिसकी कोई राजनीतिक जवाबदेही नहीं है। यह चुनकर नहीं आया है, चुन के आए हैं वो सत्तर विधायक, मगर अब उनके हाथ में कुछ नहीं है, ArvindKejriwal के हाथ में कुछ नहीं है। यह तो आप ही ने फैसला, ये कानून जो है ये आप ही ने तो पारित करवाया था। बताइए, कोई बात कर रहा है प्रोटोकॉल तोड़ने की? प्रोटोकॉल? हमारे प्रधानमंत्री ने अमेरिका जाकर एक मंच पर ट्रंप के साथ खड़े होके कहा था, अब की बार ट्रंप सरकार। अरे प्रोटोकॉल की क्या बात करते हो, फिर हमारी भद पिट गई क्योंकि ट्रंप हुआ तो हार गया। क्यों? और अब कौन है राष्ट्रपति? जो बाइडेन। और वो जो बाइडेन क्या कर रहा है? उस जो बाइडेन ने इस खबर के मुताबिक दोस्तों, जो वैक्सीन बनाने में जो काम आने वाला जो कच्चा माल होता है, रॉ मटेरियल होता है, उसे भेजने से मना कर दिया है। ये लोग वैक्सीन्स होल्ड कर रहे हैं। आज की तारीख में अमेरिका के पास इतने टीके हैं, इतने वैक्सीन हैं कि हर अमेरिकी को दो बार वैक्सीन दी जा सकती है। दो बार वैक्सीन तो वैसे ही मिलती हैं, यानी कि चार बार दी जा सकती हैं। अगर इनके साथ आपके ताल्लुकात अच्छे होते तो आप उनसे गुजारिश कर सकते थे। और आपने क्या किया था? आपने पूरी दुनिया को वैक्सीन भेज दी थी, उसकी कोई जवाबदेही नहीं है। <laughs> और सिस्टम को रोना रोते हैं। आप मुझे बताइए ना, सिस्टम का रोना कहां है यहां पर? और आज की तारीख में एक नया शगुफा छोड़ा जा रहा है दोस्तों। व्हाट्सएप ग्रुप्स के जरिए भारतीय जनता पार्टी का प्रचार तंत्र लोगों तक यह संदेश फैला रहा है कि इस बात पर जोर मत दो कि कितने लोग मारे जा रहे हैं, इस बात पर जोर दो कि कितने लोग बचाए जा रहे हैं। जाके आप उन परिवारों से पूछो दोस्तों। मैं आपको बतलाना चाहूंगा, पिछले एक हफ्ते से मैं और मेरी पत्नी अपने दम पर लगातार कोशिश कर रहे हैं कि हम जितने लोगों की मदद कर सकें। और इसके लिए मैंने, मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं कुछ लोगों से अपील भी कर रहा हूं। कांग्रेस नेता श्रीनिवासन, कांग्रेस नेता मुकेश शर्मा, आम आदमी पार्टी विधायक दिलीप पांडे, कुमार विश्वास, इन तमाम लोगों से मैं मदद कर रहा हूं, उनसे मदद भी मिल रही है। और एक और, ये हैं कांग्रेस नेता अतुल लोंधे, जो कि मुंबई के अंदर हैं, इनसे मैं मदद कर रहा हूं और ये जितना कर सकते हैं ये लोग कर रहे हैं। मगर मैं ये जानना चाहता हूं ना कि ये जो लोग हमसे पॉजिटिविटी फैलाने की बात करते हैं, ये खुद क्या कर रहे हैं? इनका पालतू मीडिया क्या कर रहा है दोस्तों? आपकी स्क्रीन पर देखिए, ये न्यूज 18, मुकेश अंबानी का न्यूज चैनल, ये लोग ये चला रहे हैं कि इस वक्त जो एंटी इंडिया लॉबी है, भारत विरोधी लॉबी है, वो सरकार को बदनाम कर रही है कोरोना के नाम पर।
मेरे जैसे लोग आज की तारीख में अगर आम जनता का सवाल उठा रहे हैं, उसकी बेबसी की कहानी आप तक ला रहे हैं, तो हम एंटी इंडिया हो गए। ये लोग कितने पालतू हो सकते हैं यार, तुम्हारी बिल्कुल भी रीढ़ नहीं है। ये तुम पत्रकारिता करते हो, क्या करते हो मुझे बताओ। एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, कुछ दिनों पहले इस न्यूज चैनल ने क्या चलाया था देखो, अब कोरोना की मौत मरेगा पाकिस्तान। उस वक्त भी मैंने बात कही थी, पाकिस्तान से हमारे कूटनीतिक सामरिक मतभेद हो सकते हैं और एक पत्रकार के तौर पर हमें उनका पर्दाफाश हमेशा करना चाहिए, जो मैंने हमेशा किया है। मगर यह बोलना कि अब कोरोना की मौत मरेगा पाकिस्तान, वहां की जनता को तुम बद्दुआ दे रहे हो और अब क्या हो रहा है मुझे बताओ। तुम्हारी दी गई ये बद्दुआ जो है मेरे देश की जनता को लग गई अगर मैं तुम्हारे तर्कों का इस्तेमाल करूं। और मैं आपको बताता हूं पाकिस्तान में क्या हो रहा है, ठीक है। अब आप कहेंगे कि जिस पाकिस्तान को आपने बद्दुआ दी थी वहां पर तो खुशी मनाई जा रही होगी। मैं मानता हूं पाकिस्तान में भी ऐसे सिरफिरे हैं, मगर देखिए वहां के ट्विटर पर क्या ट्रेंड हो रहा है आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहला trend, Pakistan stands with India, यानी कि पाकिस्तान भारत के साथ खड़ा है। दूसरा, इंडिया नीड्स ऑक्सीजन, भारत को ऑक्सीजन की जरूरत है। तीसरा, पाकिस्तान विथ इंडिया। चौथा, we can't breathe, India fights COVID 19। आज पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद है जो भारत के साथ खड़ी है, हमारे इस मुश्किल लम्हे के हमारे साथ खड़ी है। दोस्तों, मैं जानता हूं पाकिस्तान हमारी कोई मदद नहीं कर पाएगा, मगर आप बताइए ना, आज की तारीख में अगर वहां से इस तरह संदेश आए हमें बद्दुआ देने के, आपको कैसा लगेगा? ये जो न्यूज चैनल जो बहुत ज्यादा देखे जाते हैं, ये लोग बद्दुआ दे रहे थे पाकिस्तान को। और मैं जानता हूं हो सकता है वहां पर भी कोई ऐसे मूर्ख हों जो हमें बद्दुआ दे रहे होंगे, मगर मैं आपसे बार-बार क्या कह रहा हूं, हमने ऐतिहासिक तौर पर खुद पर हमेशा यह गर्व किया है कि हमारा मुकाम पाकिस्तान से बहुत ऊंचा है, हम बड़े हैं। वो एक डायलॉग नहीं है, वो डायलॉग है, पता नहीं वीरेंद्र सहवाग ने कहा था कि बेटा बेटा होता है, बाप बाप होता है, पता नहीं किसी फिल्म का डायलॉग है क्या है। तो अगर आप अपने आप को बाप मानते हो क्योंकि आपसे पाकिस्तान निकला है जैसा कि आप कहते हैं, तो मेरा आपसे यह कहना है कि बड़ा मुकाम दिखाओ ना। यह न्यूज चैनल बड़ा मुकाम दिखा रहा था, तुमने इस तरह से कार्यक्रम करके तुमने बद्दुआ दी है मेरे देश की जनता को, तुम्हें इतिहास माफ नहीं करेगा। आज की तारीख में भी तुम्हारा सिर्फ एक कार्यक्रम है कि किसी तरह से प्रधानमंत्री की छवि बचानी है और कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। मेरी बात दोस्तों लगातार हो रही है लोगों से, क्योंकि होता क्या है, इस कार्यक्रम को रिकॉर्ड करने के बाद या इससे पहले जिन चेहरों का जिक्र थोड़ी देर पहले मैंने किया था, मैं उनसे बात करना शुरू करता हूं, अस्पतालों से बात करना शुरू करता हूं। बेबसी की ढेरों दास्तानें हैं लखनऊ में, दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में।
गुजरात में, हर जगह दास्ताने ढेरों हैं और आप कुछ नहीं कर सकते। मध्य प्रदेश में, क्योंकि मैं मध्य प्रदेश का रहने वाला हूं, मगर क्या करें हम? अब भी जब आप एक व्यक्ति को बचाएंगे, एक पॉलिटिकल पार्टी को बचाएंगे, तो हम मुद्दे का समाधान नहीं ढूंढ रहे हैं। हमें जवाबदेही तय करनी पड़ेगी ताकतवर लोगों की, जो लोग सत्ता में बैठे हैं। इससे समाधान नहीं होने वाला है। पिछले एक साल में क्या हो रहा था मुझे बताइए ना। इस खबर को देखिए, इसका जिक्र मैं एक अपने शो में कर चुका हूं। कोविड की बैठक नहीं हुई, कैरवान की खबर थी। क्यों नहीं हुई बैठक मुझे बताइए? और बैठक बाद में जाकर होती है जब विकराल हो जाता है रूप। क्यों रोका, रोक के रखा आपने बैठक ने? और सबसे बड़ी बात, अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं दोस्तों कुछ तथ्यों के साथ चीजें, इस पर गौर कीजिएगा। जनवरी में प्रधानमंत्री ने बाकायदा एक अंतर्राष्ट्रीय मंच पर यह भाषण दिया था जिसमें उन्होंने यह दावा किया कि हमने कोरोना के खिलाफ जीत दर्ज कर दी। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ ये देखिए, आपके मंत्री नितिन गडकरी, हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री HarshVardhan, ये लोग बाबा रामदेव के साथ खड़े होकर कोरोनिल का प्रचार कर रहे थे। ठीक है, इसके बाद इस न्यूज चैनल को देखिए, इंडिया टीवी, इसने यह तक गलत खबर चलाई कि कोरोनिल को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मान्यता दे दी है। इतना बड़ा झूठ। बाद में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने साफ कहा कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया है। इस झूठ का प्रचार प्रसार कोई और नहीं, एक न्यूज चैनल कर रहा था, सरकार के दो बड़े मंत्री कर रहे थे। बाद में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का एक खत देखिए आपकी स्क्रीन पर। ये लोग कह रहे हैं, स्वास्थ्य मंत्री से कह रहे हैं कि आप किस बिना पर कह रहे हैं कोरोनिल इसका इलाज है, आप किस आधार पर कह रहे हैं? आगे देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो है अपनी पीठ फिर थपथपा रही है कि हमने जीत हासिल कर ली है। HarshVardhan का भी ये बयान देखिए, we are in the end game of COVID19 pandemic in India, यानी कि हमने कोविड का खात्मा कर दिया है। उसके बाद दो तीन चीजें होती हैं। पहली चीज, होली को लेकर जबरदस्त भीड़, कुंभ, कुंभ को लेकर लाखों लोग वहां पहुंच जाते हैं। पहला शाही स्नान होता है। कब होता है पहला शाही स्नान? ये आप जानते ही हैं, 11 मार्च को पहला शाही स्नान होता है। और अब ये देखिए चुनावी रैलीज की भीड़ आपकी स्क्रीन पर, ये तमाम चीजें हो रही होती हैं और हमें यह बताया जा रहा है ऑल is well. हमें यह बताया जा रहा था ऑल is well, और आज आपके सामने हकीकत है। आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं ना, जवाबदेह कौन है?
कोई जवाबदेही है? और जैसे कि कुछ देर पहले मैंने आपको बताया था आपके स्क्रीन पर एक बार फिर, Two members of India's National Scientific Task Force on COVID-19 said that this year the body met on 11th January and then on 15th April and 21st April after India was hit by Corona. ये खबर जो कोरोना कैरावान की थी वो ये थी कि कोरोना को लेकर जो टास्क फोर्स था उसकी बैठक ही नहीं हुई दो तीन महीनों तक। आज मैं आपसे सीधे सवाल पूछ रहा हूं, देखिए जो बातें मैंने आपको बताई हैं प्योरली फैक्ट्स पर हैं, ये तथ्य हैं, ये मेरे दिमाग की उपज नहीं है। इसको लेकर जवाबदेही किसकी है? अब जब तुम सिस्टम को ब्लेम करते हो तो सिस्टम के चलाने वालों को क्यों नहीं ब्लेम करते हो बताओ? मगर हम आदत से मजबूर हैं, हमारे शो का नाम है बोल के लब आजाद हैं तेरे, और इस शो में हम उनके बोल उठाते हैं जिनके बोल को कुचला जा रहा है कोरोना के नाम पर। आगे भी उठाते रहेंगे। नमस्कार।